Welcome student, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे राजस्थान में veterinary के बारे में। साइंस, बायोलॉजी और एग्रीकल्चर में काफ़ी सारा स्कोप है, आप देख रहे होंगे, और काफ़ी सारी वैकेंसीज भी निकल रही है। तो इस प्रकार जो ट्वेल्थ पास स्टूडेंट उनके लिए यह भी एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यानी कि Bsc nursing हो, पैरामेडिकल हो, फार्मेसी हो या बीपीटी हो, इनके अलावा भी यहाँ पर और भी अधिक स्कोप है। यानी कि जो आपके जो आपकी जैसे बायोलॉजी होगी, या फिर आप किस स्ट्रीम से हो, या फिर एग्रीकल्चर से हो, या फिर मैथ से हो, आपको यहाँ पर बहुत ही सारा स्कोप है साइंस में। तो आज हम बात करेंगे राजस्थान में किसके बारे में, veterinary के बारे में। पूरा विस्तार पूर्वक आपको इस वीडियो में जानकारी देने वाले हैं कि किस प्रकार आप veterinary में अपना जो है कैरियर बना सकते हो। सबसे पहले इसके अंतर्गत यह यूनिवर्सिटी करवाती है Rajasthan university of veterinary and animal sciences Bikaner. इसके अंतर्गत देखिए स्टूडेंट दो प्रकार के कोर्स होते हैं, यानी कि पशुधन सहायक में। इसके अंतर्गत दो, एक तो होते हैं जैसे आपके आर यू एच एस में होते हैं, एक तो होते हैं डिग्री कोर्सेज, एक होते हैं डिप्लोमा। डिग्री कोर्सेज में जैसे यहाँ पर इसमें कौन से R P V T degree courses है, जो यानी कि राजस्थान veterinary में डॉक्टर बनना चाहता है वो उसके लिए कौन सा कोर्सेज है, आर पी वी टी। दूसरा एक दूसरा जो डिप्लोमा कोर्सेज करना चाहते हैं जो स्टूडेंट एल एस ए, और दूसरा होता है ए एच डी पी, जिसे यहाँ पर एल एस ए या ए एच डी पी भी बोल सकते हैं। तो ये दो कोर्सेज इसके अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ पर यानी कि मतलब जो है veterinary करना चाहते हैं तो डॉक्टर बनना चाहते हैं तथा वो आर पी टी कर सकते हैं। जो कंपाउंडर बनना चाहते हैं वो एल एस ए या ए एच डी पी करना चाहते हैं। अभी अभी जो स्टूडेंट इसमें एडमिशन लेना चाहते हैं तो उनको बता दें कि यहाँ पर आर पी वी टी के तो जो है सेशन है वो मतलब उसके एग्जामिनेशन भी कंप्लीट हो चुके हैं, सब कुछ कंप्लीट हो चुके हैं। तो यहाँ पर उसके तो हो गए, उसके तो यहाँ पर क्या है अभी अगले साल एप्लीकेशन फॉर्म में निकलेंगे। तो आर पी वी टी के तो यानी कि जो डिग्री कोर्सेज है उसके तो एप्लीकेशन फॉर्म भी आ गए और एग्जामिनेशन भी कंप्लीट हो गए। दूसरा अभी आने वाला है यहाँ पर एल एस ए या फिर ए एच डी पी, इनका यानी कि ये कौन से कोर्सेज है आपके डिप्लोमा कोर्सेज है। इसमें अप्लाई कौन कर सकता है, कौन कर सकता है ओनली जिसके कौन ट्वेल्थ ट्वेल्थ आज जिसने साइंस से की है, साथ ही साइंस में कौन सी कौन सी स्ट्रीम जिसके साइंस में क्या हो, एग्रीकल्चर हो या फिर बायोलॉजी हो, वो स्टूडेंट इसमें क्या है अप्लाई कर सकता है। जो राजस्थान में पशु चिकित्सा विभाग में या पशु चिकित्सा में क्या बनना चाहता है, कंपाउंडर बनना चाहता है या इसमें डिप्लोमा कोर्सेज करना सकता है।
तो यहाँ पर हम आरपीवीटी की तो बात नहीं करेंगे, आरपीवीटी पर तो स्पेशल वीडियो बनाएंगे। आरपीवीटी में एग्जाम कंडक्ट होती है, जबकि इनमें किसके आधार पर होता है, ट्वेल्थ की मेरिट बेस पर इसमें एडमिशन लिया जाता है काउंसलिंग के आधार पर। तो आरपीवीटी में एग्जाम पैटर्न, सिलेबस क्या रहने वाला है और किस प्रकार से प्रोसेस रहती है, उस पर एक हम स्पेशल वीडियो बनाएंगे, क्योंकि इसके एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप हो चुके हैं और एग्जामिनेशन कंप्लीट हो चुके हैं। तो आगे इस पर आरपीवीटी और स्पेशल वीडियो बनेगा। फिलहाल किसके एप्लीकेशन फॉर्म पेंडिंग में है, एल एस ए और ए एच डी पी। जिस प्रकार R U H S university के पेंडिंग में, उसी प्रकार L S A, A H D P वाले स्टूडेंट भी इसके वेटिंग कर रहे हैं। तो इसके एप्लीकेशन फॉर्म निकलने वाले। फिलहाल हम बात करेंगे जो डिप्लोमा कोर्सेज है एल एस ए या फिर ए एच डी पी। तो सबसे पहले हम देखिए ऑफिशियल वेबसाइट पर यहाँ पर मौजूद है। तो यहाँ पर हमने चेकआउट किया, कोई भी इंफॉर्मेशन यहाँ पर मौजूद नहीं है। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट हमें भी पूछ रहे थे कि सर एल एस ए या फिर ए एच डी पी के एप्लीकेशन फॉर्म में वो कब निकलेंगे। तो यहाँ पर जिसी प्रकार जो आर यू एच एस वाले स्टूडेंट कंफ्यूज है वो भी यहाँ पर कंफ्यूज है। तो इसी प्रकार वेबसाइट पर कोई भी जो है अभी इंफॉर्मेशन नहीं है। तो आप यदि ट्वेल्थ पास हो साइंस, बायो या फिर एग्रीकल्चर से, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो एल एस या ए एच डी पी यदि आप करना चाहते हो। इसमें कुल 85 गवर्नमेंट कॉलेज है और लगभग 5 या 6 की नहीं 85 कुल टोटल कॉलेज है, और जिसमें प्राइवेट तथा गवर्नमेंट कॉलेज पूरे सम्मिलित है। लगभग 5 या 6 क्या है आपकी गवर्नमेंट कॉलेज है इसमें, जिसकी फीस है बिल्कुल फ्री होती है। तो इस प्रकार आप प्राइवेट में भी एडमिशन ले सकते हो। तो यहाँ पर इसके एप्लीकेशन फॉर्म अभी निकले नहीं है, अभी आपको पता है यानी कि दीपावली की अभी छुट्टियाँ चल रही है, इस कारण अभी जैसे आर यू एच एस के डिले हो रहे हैं आपके, उसी प्रकार से इसके भी इसके भी डिले हो रहे हैं यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म। तो आर यू एच एस के तो लगभग हमने बताया था कि सेकेंड वीक ऑफ क्या सेकेंड वीक ऑफ नवंबर में निकल सकते हैं। इसी के भी एप्लीकेशन फॉर्म की डेट भी वही रहने वाली है, सेकेंड वीक ऑफ नवंबर, क्योंकि काफ़ी सारे पेंडिंग में राजस्थान में एप्लीकेशन फॉर्म है वो काफ़ी सारे कोर्सेज है वो 2021 के लिए काफ़ी सारे पेंडिंग में पड़े हैं। अभी किसी के एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज नहीं है, केवल राजस्थान आरपीवीटी की एग्जामिनेशन कंप्लीट हुई है और किसी की भी एग्जामिनेशन है वो कंप्लीट नहीं हुई है। तो यहाँ पर हमने चेकआउट कर लिया, कोई भी नोटिफिकेशन नहीं है। और डिप्लोमा कोर्सेज के बारे में, यह 2 ईयर का एक डिप्लोमा कोर्सेज है जिसमें यहाँ पर पशुओं के बारे में आपको जानकारी दी जाती है। तो इस प्रकार आरपीवीटी के बारे में हम अलग वीडियो में चर्चा करेंगे। फिलहाल इस वीडियो में हमने किसके बारे में चर्चा की, राजस्थान एल एस ए या फिर ए एच डी पी। कोई भी यदि कंफ्यूज हो, डाउट हो, तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, तुरंत आपको रिप्लाई मिलेगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस रखिए, क्योंकि यहाँ पर प्रत्येक लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहती है। तो साथ ही हमारे सोशल मीडिया जो भी प्लेटफॉर्म है उसको फॉलो कीजिए, क्योंकि वहाँ पर तुरंत अपलेट लेटेस्ट अपडेट मिलती रहती है। सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाकर सिंपली फॉलो कर सकते हो। तो वीडियो में इतना ही, जैसे एप्लीकेशन फॉर्म आएंगे सबसे पहले आपको इसी चैनल पर पता चलेगा।